नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी प्यारे मित्रों का प्रबोध क्लासेज के YOUTUBE CHENNEL में। साथियों, आज हम बात कर रहे हैं परीक्षा गुरू उपन्यास की, जो कि आपके इसके लेखक हैं लाला श्री निवास दास। कौन है? लाला श्री निवास दास। साथियों, इनका जो ये उपन्यास है ये प्रकाशित कब हुआ था, सबसे पहली बात अगर हम करें तो ये अठारह सौ बयासी ईस्वी में आपके जो है ये प्रकाशित हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ बयासी में प्रकाशित हुआ था। इसमें होता क्या है दरअसल, इसमें यह होता है कि इसमें एक जो पिता होता है वो साहूकार होता है, या फिर उसके जो कारोबार होता है, ठीक है, वो साहूकार होता है पिता। उसके एक लड़का होता है और पिता के पास बहुत धन दौलत था, वो सारी अपनी प्रॉपर्टी जो है अपने बेटे को संभला देता है। और बेटा क्या करता है, एक गलत संगति में पड़ जाता है, अपने दोस्तों के साथ जो है बिल्कुल पार्टी सार्टी करने लग जाता है, अजीब से जो है सारे पैसे जो है अपने दोस्तों के साथ मिलकर उड़ेल देता है, सट्टे खेलने में इनमें जो है सारे खर्च कर देता है। ऐसे में ही उसको जो है उसका एक दोस्त होता है जो खास होता है, वो बाद में वकील बन जाता है उसका दोस्त। वो कहता रहता है कि जो है गलत संगति में मत पड़, लेकिन फिर भी क्या है कि जैसे होता है ना कि एक अच्छा दोस्त होता है तो उसकी बात कौन मानता है, बुरे दोस्त होते तो वो सब अपने फायदे के लिए जो उसको भड़काते रहते थे और उससे सारे पैसे जो है उससे जो है खर्च कर लिए थे। किससे? जो इनका बेटा था साहूकार का, ठीक है। इसके अंदर ऐसा ही होता है कि गलत गलत संगति में पड़ने के कारण क्या है, वो जो बेटा है वो सारे पैसे खर्च कर देता है। इसके अंदर यही दिया हुआ है, ठीक है। तो हम शुरुआत करते हैं अपने इस उपन्यास की। और ये परीक्षा गुरू उपन्यास आपके जो यूजीसी नेट में लगा हुआ है। पहला जो पहला उपन्यास था हमने पढ़ लिया था, Devrani Jethani ki kahani नामक उपन्यास। और आज हम पढ़ रहे हैं परीक्षा गुरू उपन्यास, जो कि किसका है, लाला श्री निवास दास का। सबसे पहले हम बात करते हैं, पहला प्रश्न आपका यही बनता है कि प्रकाशित कब हुआ था, तो आपके अठारह सौ बयासी ईस्वी में ये प्रकाशित हुआ था, ठीक है। इसके बाद आगे हम बात करते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने परीक्षा गुरू को अंग्रेजी ढंग का हिंदी का पहला उपन्यास माना है। किसको? परीक्षा गुरू उपन्यास को हिंदी का पहला उपन्यास मानना है साथियों। किसने? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। और एक प्रश्न आपका यहीं बन जाता है, चाहे आप इस प्रश्न को जो है गद्य काल से जोड़ के चले या फिर आपके जो है इसको जो है आपके परीक्षा गुरू उपन्यास से संबंधित लेके भी चल सकते हैं, ठीक है। आपका ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार हिंदी का पहला उपन्यास कौन सा है, तो आपके परीक्षा गुरू है, ठीक है। बिल्कुल महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये मैंने लगा दिया था। उपन्यास के लेखक लाला श्री निवास दास ने निवेदन में इस उपन्यास को अपनी भाषा में नई चाल की पुस्तक कहा। किसको? परीक्षा गुरू उपन्यास है, इसको लाला श्री निवास दास ने निवेदन में इस उपन्यास को क्या कहा था? अपनी भाषा में नई चाल की पुस्तक कहा था, ठीक है।
आपको ध्यान रखना है, ये फैक्ट भी महत्वपूर्ण है। आगे हम बात करते हैं लाला श्री निवास दास पुस्तक के निवेदन में उपन्यास लिखने हेतु प्रेरणा स्रोत के लिए महाभारत, दी संस्कृत, गुलिस्तान वगैरह, फारसी Spectator, Lord Bacon, Goldsmith, William Cooper, Kapoor हो सकता है, ठीक है, विलियम कपूर। पुराने लेखों, स्त्री बोध और वर्तमान के रिसालों को श्रेय देते हैं, ठीक है। उपन्यास में तत्कालीन मध्यवर्गीय जीवन का भी चित्रण मिलता है, जो पश्चिमी आधुनिकता से विशेष प्रभावित थे। यह उपन्यास कथा प्रधान नहीं बल्कि उपदेश प्रधान है, ठीक है। साथ ही ये तो हो गई इसकी कुछ थोड़ी बहुत विशेषता। अब हम अपने जो है मेन प्रश्न पे आ जाते हैं कि आपको एग्जाम में कहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। प्रश्न आपको जो है साथियों उपन्यास में से आपको चार प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। वो कौन कौन से? सबसे पहले पहले आपको ये ध्यान रखना है कि जो आपका उपन्यास है वो कब प्रकाशित हुआ था, पहला प्रश्न आपका ये बनता है, ठीक है। दूसरी बात, ये उपन्यास का जो है मेन शीर्षक या सार क्या है या किस पर आधारित है, तो आपको वो ध्यान रखना है। तीसरा प्रश्न आपका पात्र से संबंधित बनता है हमेशा, और आपको पता है पिछले पेपर आपने देखा होगा कि हमेशा आपको पात्रों से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आपको तीसरा प्रश्न कैसा पात्रों से संबंधित कैसा भी हो सकता है, या तो आपको पुरुष पात्र पूछ ले या फिर महिला जो है पात्र पूछ ले, या फिर आपको पात्र को नाम देके पूछ सकते हैं कि कौन से उपन्यास के पात्र हैं, या फिर आपको जो उपन्यास का नाम देकर पूछ सकते हैं कि इस उपन्यास के पात्र कौन कौन से हैं, ठीक है। चौथा प्रश्न आपके सामने सामने बनता है कथन से संबंधित, जैसे कि ये कथन किसने कहा था। जैसे वो वकील होता है, वकील कहता है कि उस लड़के को कि भाई ऐसी संगति में ना पढ़ दो, ये जो ये कथन कौन कहता है, तो वकील कहता है, ठीक है। इस प्रकार के उदाहरण से संबंधित कथन भी आपको जो है प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले इनके पात्रों की, और पात्र में अगर हम बात करते हैं तो इनमें मुख्य पात्र सबसे पहले आते हैं, ठीक है। मुख्य पात्र कौन कौन से इनमें? सबसे पहले अगर मैं बात करूं लाला मधु मदन मोहन, पहला पात्र कौन है? लाला मदन मोहन, ठीक है। ये जो होता है साथियों वो साहूकार होता है। ये उपन्यास का मुख्य पात्र जो एक धनवान व्यापारी है, कौन सा? लाला मदन मोहन, ठीक है। लेकिन गलत संगति में फंसा रहता है, अंत में जेल जाता है, जहाँ से एक सच्चा मित्र उसे बचाकर लाता है, ठीक है। ये उनका जो है बेटा है, ठीक है। लाला ब्रज किशोर, लाला मदन मोहन का सच्चा मित्र जो उसे हमेशा सही सलाह देता है, ठीक है। आगे चलकर ये भी जो है क्या वकील बनता है, ठीक है। तो कौन सा? लाला ब्रज किशोर है, लाला मदन मोहन का सच्चा मित्र जो उसे हमेशा सही सलाह देता है और अंत में निकाले जाने पर भी अपने मित्र को जेल से बचा लाता है। पेशे से वकील एवं समझदार इंसान है, कौन सा आती हो आपके? लाला ब्रज किशोर, ठीक है। मुंशी चुन्नीलाल, मुंशी चुन्नीलाल एक पात्र इसमें मदन मोहन का चापलूस मित्र जो पहले लाला ब्रजकिशोर के यहाँ दस रुपये महीने का नौकरी करता था। कौन? चुन्नीलाल जो है साथियों मदन मोहन है, इसके यहाँ एक चापलूस मित्र जो पहले लाला ब्रजकिशोर के यहाँ दस रुपये महीने का नौकरी करता था, ठीक है।
अगला पात्र है मास्टर शंभू दयाल। शंभू दयाल कौन है? लाला मदन मोहन को अंग्रेजी पढ़ाने के लिए उसके लिए रखा गया था। बाद में उसकी चापलूसी करके अपना उल्लू सीधा करता है, ठीक है। चापलूसी करके जो है अपना खुद का पेट भर लेता है आराम से और जो है अपना उल्लू सीधा करना, मतलब मुहावरा आपके सामने सॉरी लोकोक्ति है, तो बिल्कुल ही अपने जो अपना पेट भर लेता है। हर किशोर अगला पात्र है। हर किशोर लाला मदन मोहन से बैर हो जाने के कारण, यानी आपके लड़ाई, बैर का मतलब लड़ाई हो जाने के कारण सभी व्यापारियों को भड़काकर लाला मदन मोहन पर मुकदमा दर्ज करवाता है, ठीक है। कौन? हरकिशोर। तो आपको ऐसा जो है प्रश्न पूछा जा सकता है कि लाला जो है कौन सा पात्र है ऐसा जो व्यापारियों को भड़काकर लाला मदन मोहन पर मुकदमा दर्ज करवाता है, तो कौन है साथियों? हरकिशोर आपका जो है पात्र है, ठीक है। तो आपको याद होना चाहिए इसमें कौन कौन से पात्र हैं, लाला मदन मोहन है, ब्रज किशोर है, चुन्नीलाल है, शंभू दयाल और हरकिशोर है, ठीक है। ये तो गए आपके मुख्य पात्र। इसके बाद आगे हम बात करते हैं गौण पात्र कौन कौन से हैं। गौण पात्रों की अगर मैं बात करती हूँ साथियों तो आपके कामिनी हो गया, ठीक है। कामिनी कौन है? मदन मोहन की पत्नी है, ठीक है। एक है आपके प्रियंवदा। प्रियंवदा कौन है? ब्रज किशोर की पत्नी है, ठीक है। एक पात्र है पंडित पुरुषोत्तम दास, ये कौन है आपके जो है मदन मोहन का मित्र है, ठीक है। एक हो गया आपके हकीम अहमद हुसैन, कौन है साथियों? हकीम अहमद हुसैन नामक का पात्र है, ये कौन है? लाला मदन मोहन का मित्र है। बैजनाथ भी जो है मित्र है, हरदयाल भी जो है उसका मित्र है, हरगोविंद जो है पंसारी का लड़का है। मिस्टर ब्राइट कौन है? निहाल निहाल चंद मोदी है। कौन? निहाल चंद मोदी। ये कौन है साथियों आपके? अगर मैं बात करूं तो आपके ये कौन है? पंसारी का लड़का है। कौन? हरगोविंद। मिस्टर ब्राइट हो गया, निहाल चंद हो गया, निहाल चंद मोदी और आगा हसन जान हो गया, ठीक है। ये कौन हो गए आपके? गौण पात्र हो गए। इसके बाद आगे हम बात करते हैं कथा का सार क्या क्या है, कि एक बार हम पढ़ लेते हैं कि इसके आखिरकार इस उपन्यास में होता क्या है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इस उपन्यास की कहानी दिल्ली के एक ऐसे कारोबार व साहूकार लाला मदन मोहन की है जो एक समृद्ध वैश्य परिवार में जन्म लेता है और उसे अपने पिता की मेहनत व धीरज से बड़ी दौलत विरासत में मिलती है, लेकिन वह पश्चिमी आधुनिकता के प्रभाव में पड़कर लगातार अपव्यय करता है। यो वो युवावस्था में गलत संगति में पड़कर अपनी सारी दौलत खो बैठता है। उसे आदमी की परख नहीं है। वह अपने सच्चे मित्र लाला ब्रज किशोर जो उसके हर अनुचित कार्यों से पहले उसे टोकता था, ठीक है, उसे दूर कर देता कर देता है, जबकि चुन्नी लाल, शंभू दयाल, बैजनाथ आदि को अपने साथ रखता है और ये सारे अवसरवादी लोग उसके हर अनुचित कार्य पर प्रोत्साहन देते हैं, उसकी खुशामद करते हैं तथा अपने तथा उससे अपना स्वार्थ सिद्ध करते हैं। इन लालची लोगों द्वारा दी गई गलत सलाहों के कारण लाला मदन मोहन जल्दी ही कर्ज में डूब जाता है, क्योंकि उसके जो है साथी दोस्त होते हैं वो ऐसे ही होते हैं, इसलिए जो है वो जल्दी कर्ज में डूब जाता है। उसी समय हर किशोर उससे उसका बैर हो जाता है, वह सारे लेन देन को इकट्ठा करके लाला मदन मोहन पर मुकदमा दर्ज कर देता है। विपत्ति के समय लाला मदन मोहन के सारे कपटी लालची मौका प्रस्त मित्र उसका साथ छोड़ देते हैं। अंत में उसका सच्चा शिक्षित बुद्धिमान वकील मित्र कौन सा, लाला ब्रजकिशोर उसका साथ निभाता है और उसकी खोई हुई संपत्ति उसे वापस दिलवाता है। अंत में लाला मदन मोहन को अपनी गलतियों का एहसास होता है और वह चापलूसी करने वाले मित्रों तथा दुर्व्यसनों से भी तौबा कर लेता है। ठीक है, कुछ समझ में आया आपको कि अंत में जो उसका साथ कौन देता है? सबसे पहले अपने अपनी जो है फ्रेंड मंडली, दोस्त जो मित्र मंडली थी, उसमें सबसे पहले उसने किसको निकाला था? आपके ये कौन है, आ, क्या नाम था उनका, ब्रजकिशोर उसका दोस्त था। वो सही सलाह देता था तो उसकी सलाह ना मानते हुए उसको बुरा लगता था, तो वो उसको सबसे पहले अपनी मित्र मित्र मंडली से बाहर करता था। फिर अंत में जब उसको कर्ज हो जाता था, जब उसको पता लगा कि अब मेरे बहुत कर्ज हो गया, तब वो अपने मित्र मंडली में सबसे पहले उसको ब्रजकिशोर ही याद आता है और वही अंत में जो है इसका साथ देता है। ये कौन होता है, ब्रजकिशोर। आपके ये होता कौन, शिक्षित बुद्धिमान वकील जो है इसका मित्र होता है। ठीक है, इसके बाद आगे हम बात करते हैं साथियों आपके सामने उद्धरण, जो उपन्यास के प्रकरण कौन कौन से हैं। उपन्यास के प्रकरण की हम बात करते हैं साथियों, इसमें जो है बिल्कुल महत्वपूर्ण और यहाँ से हर बार जो है एक प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, तो उपन्यास के मुख्य प्रकरण कितने हैं? तो सबसे पहले हम बात करते हैं इकतालीस प्रकरणों में विभक्त है कौन, ये उपन्यास। ठीक है, कौन सा, आपका परीक्षा गुरू। सबसे पहला प्रकरण कौन सा है, सौदागर की दुकान। दूसरा प्रकरण है अकाल में अधिक मास। तीसरा प्रकरण है संगति का फल। चौथा कौन सा है, मित्र मिलाप। पांचवा है विषयासक्त। छठा प्रकरण कौन सा है, भले बुरे की पहचान। सातवां प्रकरण कौन सा है, सावधानी। आठवां है सब में हाँ। ठीक है, नौवां कौन सा है, सभासद। दसवां प्रकरण है प्रबंध यानी इंतजाम। ठीक है, ग्यारहवां प्रकरण कौन सा है, सज्जनता। बारहवां प्रकरण है सुख दुख। तेरहवां प्रकरण है बिगाड़ का मूल विवाद। चौदहवां प्रकरण कौन सा है, पत्र व्यवहार। पांच पंद्रहवां प्रकरण कौन सा है, प्रिय अथवा पेय। ठीक है, सोलहवां प्रकरण कौन सा है, सुरा यानी कि शराब। ठीक है, सत्रहवां प्रकरण कौन सा है साथियों, स्वतंत्रता और स्वेच्छाचार। अठारहवां क्षमा। उन्नीसवां स्वतंत्रता। बीसवां कृतज्ञता। इक्कीसवां कौन सा है, पतिव्रता, संशय, प्रामाणिकता, हाथ से पैदा करने वाले और पोतड़ों के अमीर। कौन सा, चौबीसवें नंबर का प्रकरण है साहसी पुरुष। बिल्कुल आपको ये क्रम से भी ऐसे ही याद रखना है, ये क्रम से ही है। ठीक है, और छब्बीसवां कौन सा है, दिवाला। सत्ताईसवां लोक चर्चा। अट्ठाईसवां फूट का मुँह काला मुंह। उनतीसवां कौन सा है, बातचीत, नैराश्य यानी नाउम्मीदी। इकतीसवां प्रकरण कौन सा है, चालाक की चूक। बत्तीसवां अदालत। तैंतीसवां मित्र परीक्षा। चौंतीसवां कौन सा है, हीन प्रभा।
पैंतीसवां है निंदा स्तुति निंदा का भेद, छत्तीसवां कौन सा है धोखे की टट्टी, सैंतीसवां कौन सा है विपत्ति में धैर्य, अड़तीसवां कौन सा है सच्ची प्रीति और उनचालीसवां कौन सा है प्रेत और भय, ठीक है, और चालीसवां सुधारने की रीति और इकतालीसवां कौन सा है सुख की परमावधि। ये हो गए साथ ही उपन्यास के जो है आपके इकतालीस प्रकरण। अब हम थोड़ा आगे पढ़ने के बाद साथ ही उससे पहले हम जो है एक बार थोड़ा इसको जो है इनके पात्र को वापस रिपीट कर लेते हैं। इसमें पात्र कौन कौन से साथियों आपके? लाला मदन मोहन है, ब्रज किशोर है, चुन्नी लाल है, ठीक है, मास्टर मास्टर शंभू दयाल हो गया, हर किशोर हो गया, ठीक है, ये तो हो गए इसके पात्र। इसके बाद आगे अगर हम बात करते हैं तो आपके गौण पात्र कौन कौन से हैं? इसमें कामिनी होगी, प्रेमवदा हो गया, पंडित पुरुषोत्तम पुरुषोत्तम दास हो गया। इसके बाद आगे अगर हम बात करते हैं तो एक बार इसमें थोड़ा सा एक मिनट रुकना ना, थोड़ा सा हम्म अब सही है, ठीक है। कामिनी हो गया, प्रेमवदा हो गया, पुरुषोत्तम पुरुषोत्तम दास हो गया, अहमद हुसैन हो गया, बैजनाथ हो गया, हरदयाल हो गया आपके, और हर गोविंद हो गया, मिस्टर ब्राइट हो गया, निहाल चंद हो गया और आपके आगा संजान हो गया, ठीक है। इसके बाद हमने कथा का सार देखा था। उपन्यास के प्रकरण कौन कौन से थे? सौदागर की दुकान, अकाल में अधिक मास, संगति का फल, मित्र मिलाप, विषयासक्त, भले बुरे की पहचान, सावधानी हो गया, सब में हाँ, सभासद, प्रबंध यानी आपका इंतजाम हो गया, सज्जनता, सुख दुख हो गया एक प्रकरण, बिगाड़ का मूल विवाद, पत्र व्यवहार। और अगर आगे हम बात करते हैं तो प्रिय अथवा पी, ठीक है, सुरा यानी शराब, एक ये हो गया। सत्रहवा कौन सा है? स्वतंत्रता और स्वेच्छाचार। अठारहवा प्रकरण है क्षमा। उन्नीसवा कौन सा है? स्वतंत्रता। बीसवा कौन सा है? कृतज्ञता। इक्कीसवा जो है प्रकरण कौन सा है? पतिव्रता। बाईसवा कौन सा है? संशय। तेईसवा प्रामाणिकता। चौबीसवा हाथ से पैदा करने वाले और पोतड़ों के अमीर। पच्चीसवा कौन सा है? साहसी पुरुष। छब्बीसवा हो गया दिवाला। सत्ताईसवा प्रकरण लोक चर्चा यानी अफवाह, ठीक है। फूट का मुंह, फूट का काला मुंह, बातचीत हो गया, निराशा यानी नाउम्मीदी हो गया। इकतीसवां प्रकरण आपका चालाक की चूक। बत्तीसवां है अदालत। तैंतीसवां है मित्र परीक्षा। चौंतीसवां है हीन प्रभा। पैंतीसवां है स्तुति निंदा का भेद। छत्तीसवां कौन सा है? धोखे की टट्टी। और सैंतीसवां कौन सा है? विपत्ति, विपत्ति में धैर्य। अड़तीसवां कौन सा है? सच्ची प्रीति। और उनचालीसवां है प्रेत भैया। चालीसवां है सुधारने की रीति। और इकतालीसवां कौन सा है? सुखी परमावधि, ठीक है। साथ ही ये हो गए आपके उपन्यास के इकतालीस प्रकरण। इसके बाद आगे हम बात करते हैं कुछ विशेषताओं के बारे में, कुछ विशेष तथ्य क्या क्या है।
उपन्यास में प्रतीकात्मक रूप से ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारत के आर्थिक शोषण और लूट का यथार्थ चित्रण इसमें किया गया है। किसमें? आपके जो उपन्यास है परीक्षा गुरु, इसमें भारत के आर्थिक शोषण और आपके लूट का जो है यथार्थ चित्रण इसमें किया गया है। इस उपन्यास के हर प्रकरण की शुरुआत संस्कृत, ब्रज, फारसी आदि भाषा के साथ साथ इंग्लैंड, यूनान आदि के प्रमुख विद्वानों के विचारों के पद्यानुवाद से होती हैं, ठीक है। उपन्यास दिल्ली के आसपास की बोलचाल की भाषा में लिखा गया है। कहा कि दिल्ली के जो है आसपास की बोलचाल की भाषा में लिखा गया है, तो आपको ध्यान रखना है साथियों, ये बिल्कुल महत्वपूर्ण है और ये महत्वपूर्ण है। मैंने कहा था प्रकरण जो है आपके यहाँ से वेरी वेरी मोस्ट है। प्रकरण क्या है आपके? वेरी वेरी मोस्ट है। आगे है आपके उपन्यास में आए पद्यों की ब्रज भाषा, भाषा ब्रज है, पद्यों की भाषा ब्रज है, ठीक है, जबकि गद्य की भाषा कैसी है? खड़ी बोली है, ठीक है। तो आपके इसमें पद्यों की भाषा कैसी है साथियों? ब्रज है, जबकि गद्य की भाषा कैसी है? इसमें खड़ी बोली है, ठीक है, महत्वपूर्ण है। और आपको पता है भारतेंदु युग में भी ऐसा है कि उसमें पद्यों की भाषा कैसी है? ब्रज है, और गद्य की भाषा खड़ी बोली है। वे उस युग के प्रभाव का कारण है। उपन्यास में तत्कालीन समाज में व्याप्त अशिक्षा, लोभ, प्रपंच दिखाई और दयनीय स्थिति की समस्या आदि पर प्रकाश डाला गया है, ठीक है। इसके बाद आगे हम बात करते हैं साथियों प्रमुख उद्धरण यानी प्रमुख कथन कौन कौन से हैं कि कौन कौन से कथन किसने दिए थे। सबसे पहले हम बात करते हैं अपनी भाषा में यह नई चाल की पुस्तक होगी। यह सच है कि नई चाल की चीज देखने को सबका जी ललचाता है, परंतु पुरानी पुरानी रीति के मन में समाये रहने और नई रीति को मन लगाकर समझने में थोड़ी मेहनत होने से पहले पहले पढ़ने वाले का जी कुछ उलझने लगता है और मन उछट जाता है। तो ये किसने कहा था? आपके मिस्टर ब्राइट है। कौन कहने वाले कौन है? Mister Bright. बलायत की सब उन्नति का मूल लॉर्ड बेकन की यह नीति है कि केवल विचार विचार ही विचार में मकड़ी के जाले न बनाओ, आप परीक्षा करके हर एक पदार्थ का स्वभाव जानो। ये भी किसका है साथियों? आपके मिस्टर ब्राइट का कथन है। कौन कौन से? ये दोनों जो कथन है आपके किसके हैं? मिस्टर ब्राइट के। इसके बाद आगे हम बात करते हैं लाला हरदयाल का आपके सामने जो है कथन है, प्रीति का सुख ऐसा ही अलौकिक है, संसार में जिन लोगों को भोजन के लिए अन्न और पहनने के लिए वस्त्र तक नहीं मिलता, उनको भी अपने मिलता में यहाँ पूरा ल है, ठीक है, मिलता, उनको भी अपने दुख के साथी प्राणोपम मित्र के आगे अपना दुख रोकर छाती का बोझ हल्का करने पर अपने दुखों को सुन सुनकर उसके उसके जी भर आने पर उसके धैर्य देने पर उसके हाथ से अपनी डबडबाई हुई आंखों से आंसू पूछ जाने पर जो संतोष होता है वह किसी बड़े राजा को लाखों रुपए खर्च करने से भी नहीं हो सकता, ठीक है, नहीं हो सकता। ये किसका है साथियों? लाला हरदयाल का कथन है, ठीक है। इसके बाद लाला ब्रजकिशोर क्या कहते हैं? हिंदुस्तान की भूमि में ईश्वर की कृपा से उन्नति करने के लायक सब सामान बहुतायत से मौजूद हैं। केवल नदियों के पानी की, पानी से ही से बहुत तरह की कलें चल सकती हैं, ठीक है, सकती है, वो बिल्कुल पूरा का है। परंतु हाथ हिलाए बिना अपने आप ग्रास मुख में नहीं जाता, नई नई युक्तियों का उपयोग किए बिना काम नहीं चलता है। ये भी किसका है साथियों कथन? तो आपके लाला ब्रजकिशोर का है। इसके बाद आगे हम बात करते हैं लाला ब्रजकिशोर का और कथन कौन सा है। अगला कथन है आपके लाला ब्रजकिशोर का साथियों, और वो है आपके आ, हम परोपकार की इच्छा ही अत्यंत उपकारी है, परंतु हृदय से आगे बढ़ने पर भी वह बढ़ने पर वह भी फिजूल खर्ची समझी जाएगी और अपने कुटुंब परिवार परिवार आदि यानी परिवार और आदि, ठीक है, का सुख नष्ट हो जाएगा जो आलसी अथवा धर्म अधमरी अधम अधर्मियों, ठीक है, अधर्मियों की सहायता की तो उससे संसार में आलस्य और पाप की वृद्धि होगी। इसी तरह कुपात्र में भक्ति होने से लोक परलोक दोनों नष्ट हो जाएंगे। न्यायपरता यद्यपि सब वृत्तियों को समान रखने वाली है, परंतु इसकी अधिकता में भी अधिकता से भी मनुष्य के स्वभाव में मिलनसारी नहीं रहती, समा रहती है, ठीक है। तो ये कथन किसका? आपके लाला ब्रजकिशोर का है। इसके बाद आगे हम बात करते हैं आपकी फिर से लाला ब्रजकिशोर का आपके सामने जो है कथन है एक, वो है देश की उन्नति अवनति का आधार वहां के निवासियों की प्रकृति पर है। सब देशों में सावधान और असावधान मनुष्य रहते हैं, परंतु जिस देश के मनुष्य साव, सावधान और उद्योगी होते हैं उसकी उन्नति होती देश देशक है, ठीक है। और जिस देश में असावधान और कमकस विशेष होते हैं जाकी अवनति होती जाती है। हिंदुस्तान में इस समय और देशों की अपेक्षा सच्चे सावधान बहुत कम है और वे, वे जो है वे द्रव्य की असंगति से अथवा द्रव्य द्रव्यवानों की अज्ञानता से अथवा उपयोगी पदार्थों की अप्राप्ति से अथवा नई नई युक्तियों के अनुभव करने की कठिनाइयों से निरर्थक हो रहे हैं और, और उनकी सावधान सावधानता बनक फूलों की तरह उप, कुछ उपयोग किए बिना वृथा नष्ट हो जाती है। परंतु हिंदुस्तान में इस समय कोई सावधान न हो, यह बात हरिगज नहीं है, ठीक है। तो ये कथन किसका है साथियों? लाला ब्रजकिशोर का है। इसके बाद आगे हम बात करते हैं मास्टर शंभू दयाल क्या कहते हैं, मनुष्य जिस बात को मन से चाहता है उसका पूरा होना सुख का कारण है और उसमें हर्ज पड़ने से ही सुख होता है, ठीक है। उसमें उसमें जो साथियों ये गलत लिखा हुआ आपको जो है थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक इसमें कुछ ज़्यादा हो गई है, तो आपको थोड़ा ध्यान रखना या उसका ऐसे, ठीक है।
आप इन पर ज़्यादा फोकस नहीं करें, क्योंकि मैं जो बोल रही हूँ उस, उस पर फोकस करें, क्योंकि हो सकता है प्रिंटिंग मिस्टेक हो जाती है। इसके बाद आपके पास अगला कथन है, हिंदुस्तान की उन्नति नहीं होती, विद्याभास के गुण कोई नहीं जानता, अखबारों की कदर कोई नहीं करता, अखबार जारी करने वालों को नेफे के बदले नुकसान उठाना पड़ता है। ठीक है, हम लोग अपना दिमाग खिफा कर देश की उन्नति के लिए आर्टिकल लिखते हैं, परंतु अपने देश के लोग उसकी तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखते। साथ ही आपको सिर्फ एग्जाम में से ऐसा पूछा जाता है कि आपके सामने ये जो है कथन आ गया और ऑप्शन आता है किसका कथन है, ब्रजकिशोर का है, मास्टर शंभू दयाल का, हरदयाल का है, फिर किसका है, तो आपको वहाँ लगाना पड़ता है लाला ब्रजकिशोर का। या फिर किस उपन्यास से संबंधित है तो आपको लगाना पड़ेगा ये परीक्षा गुरू उपन्यास से संबंधित है। ठीक है, अगला जो है आपके सामने कथन इफेक्ट है वो है, ईश्वर ने मनुष्य को स्वतंत्र बनाया है पर स्वेच्छाचारी नहीं बनाया, क्योंकि उसको प्रकृति के नियमों में अदल बदल करने की कुछ शक्ति नहीं दी गई है। ये किसका है? लाला ब्रजकिशोर का। वर्तमान समय के अनुसार कुछ सबके फायदे की बातों पर सतशास्त्र और शिष्टाचार की एकता से बर्ताव करना सच्ची स्वतंत्रता है। ये कथन किसका है? आपके लाला ब्रजकिशोर का है। दंड का प्रयोजन किसी अपराधी से बदला लेने का नहीं है, बल्कि आगे के लिए और अपराधों से लोगों को बचाने का है। ये किसका कथन भी किसका है साथियों? आपके मास्टर शंभू दयाल का है। ठीक है, इसके बाद आगे हम बात करते हैं, आगे है आदमी की पहचान जाहिरी बातों से नहीं होती, उसके बर्ताव से होती है। ठीक है, ये कथन किसका है? लाला ब्रजकिशोर का। अगला है ब्रजकिशोर का कथन है, मनुष्य को जलन उस मौके पर हुआ करती है जब वह आप उस लायक न हो, परंतु तुम को जो बड़ाई बड़े परिश्रम से मिली है वह ईश्वर की कृपा से मुझको बेमेहनत मिल रही है, फिर मुझको जलन क्यों हो? तुम्हारी तरह खुशामद करके मदन मोहन से मेल क्या चाहता तो सहज कर लेता, परंतु अपने आप यह चाल पसंद न की तो अपनी इच्छा से छोड़ी हुई बातों के लिए मुझे मुझको जलन क्यों हो? जलन की वृत्ति परमेश्वर ने मनुष्य को इस इसलिए दी है कि वह अपने से ऊंची पदवी के लोगों को देखकर उचित रीति से अपनी उन्नति का उद्योग करे। ये भी किसका है साथियों? ब्रजकिशोर का है। एक और ब्रजकिशोर का, वह एक प्रामाणिक मनुष्य परमेश्वर के सर्वोत्कृष्ट रचना है। ये भी किसका है साथियों? ब्रजकिशोर का। मनुष्य के मन के विचार न सुधरे तो पढ़ने लिखने से क्या लाभ हुआ? ये भी किसका है? आपके लाला ब्रजकिशोर का कथन है। एक और है, सावधानी आदमी की दृढ़ बुद्धि को कहते हैं। किसको? आदमी की दृढ़ बुद्धि को कहते हैं। ये भी किसका कथन है? लाला ब्रजकिशोर का। एक कथन और है लाला ब्रजकिशोर का, वो क्या है? अफवाह वह भयंकर वस्तु है जिससे बहुत से निर्दोष दूषित बन जाते हैं। हिंदुस्तानियों में अब तक विद्या का व्यसन नहीं है, समय की कदर नहीं है, भले बुरे कामों की पहचान पूरी पहचान नहीं है। इसी से यहाँ के निवासी अपना बहुत समय औरों के निज की बातों पर हाशिया लगाने में और इधर उधर की जटल हाँ हाँकने में खो देते हैं, जिससे तरह तरह की अफवाहें पैदा होती हैं और भले मान मानसों की झूठी निंदा अफवाह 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 की जहरी पवन में मिलकर उनके सुयश को धुंधला करती है, ठीक है। तो साथियों यहाँ पे है क्या कि ये कहना क्या चाहता है, आपको समझ में आया होगा कि ये अपने जो है भारत की बात बता रहे हैं कि हिंदुस्तानियों में कैसा होता है, यही होता है जो बिल्कुल ही सच कह रहा है, ठीक है, कि अपने जो है किसी काम में ढंग से अपन किसी काम को करते नहीं है, फालतू की बातों में उसके पास बैठे उसके पास गए, उससे क्या बात की, फोन पे उस पर क्या बात की, ऐसे में ही हम जो है अपना समय समय गवा देते हैं और इससे क्या होता है फालतू की अफवाहें भी फैलती है, ठीक है। अपने काम में कम ध्यान रहता है और दूसरों की बातों में ज़्यादा ध्यान लगाए बैठे रहते हैं, यही हिंदुस्तानियों की जो है खासियत है, इसीलिए तो है जो थोड़ा हिंदुस्तान अपने पीछे है, ठीक है। लाला ब्रजकिशोर, आदत जो है आदत अब यह सामर्थ्य है कि वह मनुष्य की इच्छा न होने पर भी अपनी इच्छा अनुसार काम करा, करा लेती हैं, धोखा दे देकर मन पर अधिकार कर लेती है। कथन किसका है? लाला ब्रजकिशोर का। मनुष्य के चित्त से बढ़कर कोई वस्तु कोमल और कठोर नहीं है, ये कथन भी किसका है? लाला ब्रजकिशोर का। एक कथन और है इनका, किसी मनुष्य की रीति भांति सुधरे बिना उसके उससे आगे, उससे मैं साथ ही ऐसे थोड़ा आप जो है इसका ध्यान रखना, उससे आगे को काम नहीं लिया जा सकता, परंतु जिन लोगों का सुधारना अपने बूते से बाहर हो उनसे काम काज का संबंध न रखना ही अच्छा है। और जब किसी मनुष्य से ऐसा संबंध न रखा जाए तो उसके सुधारने का बोझ सर्वशक्तिमान परमेश्वर अथवा राज्याधिकारियों पर समझकर उससे द्वेष और बैर रखने के बदले उसकी हीन दशा पर करुणा और दया रखनी सज्जनों को विशेष शोभित करती है। यह भी किसका है? लाला ब्रज किशोर का कथन है, ठीक है साथियों। ये हो गए आपके कथन, और मैंने कहा था अब इसमें आपको ध्यान रखना है प्रमुख कथन कौन कौन से हैं, विशेषता मैंने बता दी थी। प्रकरण बिल्कुल आपको जो वेरी वेरी मोस्ट है आपको प्रकरणों के बारे में ध्यान रखना है, ठीक है। प्रकरण कौन से हैं आपके? ये जो आपके इकतालीस प्रकरण हैं बिल्कुल वेरी वेरी मोस्ट है, है ना, आपको याद रखने हैं। इसके बाद हमने बात की थी आपके कथा सा कथा का सार हमने देख लिया था, गौण पात्र कौन कौन से थे, मुख्य पात्र कौन कौन से हैं, और आपके जो है परीक्षा गुरू उपन्यास लाला श्री निवास दास का, ठीक है। तो आपको ये भी ध्यान रखना है। ये आपका जो है यहाँ पे अपनी पुस्तक में नई चाल की पुस्तक का ये किसने कहा था? लाला श्री निवास दास ने, ठीक है। इसके बाद आपके जो है ये बिल्कुल हिंदी का पहला उपन्यास माना जाता है कौन सा? परीक्षा गुरू उपन्यास, ये भी आपके जो है महत्वपूर्ण है। और ये जो उपन्यास है आपका बिल्कुल वेरी वेरी मोस्ट है, ठीक है। तो आपको यहाँ तक पढ़ लिया, अच्छे से समझ में आया, आया होगा आशा करती हूँ। तो साथियों ठीक है, ऐसे ही हम जो है यूजीसी नेट का पूरा सिलेबस खत्म करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए यही, धन्यवाद।